नवस्कार बिद्याथि पाइवेनेर अरुका लागी एब्जेप्शन एंड वेरिबल कोस्टिंग को के असमीता पब्लेकेशन बुक को के नियुमेरिकल प्रबलम हरु गरे कचुँँँवन्दा अगाडिको वीडियो मा अपनी मेले गरे कचुँँँआ अब एस मा प्रबलम नमर फो रा क्वेस्टन नमर शिक्सको सोलुसं एरुम् question number 5 कoo solution महीं ले इसेरेहनी वीडियो बनायाएर है YouTube मा महीं में अपलोड गरती है चाया चुड़ा यूटूब मा गायर एर दिन उना अन्रोच छा अब क्वेशन नम्मर 6 पहला है में क्वेशन नम्मर 6 बुजुम क्वेशन नम्मर 6 माइं या क्ये बने को छा बने बिदेधी भाइबे नियले यो असमिता पॉब्लिकेशन को बुक एर नू परें कॉस्ट अन्रोच अंग्मर 6 एब्जर्प्चन अन्रोच पहला है में क्वेशन नम्मर 6 क्वेशन नम्मर 6 माइं शुरू मा नर्मल कैपसिती 25,000 यूनिट दियेको छा तेस्वाची आमरो production unit 27,000 unit देगो छा sales 28,000 unit, closing inventory 2,000 unit छा अब एस बटेची एत्ती बटा आमला के थाउंचा बने यानी रियर नोस्ता opening stock, production, sales unit plus closing stock opening stock मा production unit जोड़ दा जैले बें sales unit चा closing stock सा बराबर उनुबर छा प्रोड़क्शन चा, sales unit चा, closing stock चा, opening stock चाईना आमिनिकाल सा 3000 unit आउंचा अब एब्जर्प्शन कस्टिंग को income statement बनावदा जैले बन देंदिन पनिकुरा सुर मा फास्ट मा fix over rate को rate पता लगावनु पर्शा किना fix over rate को rate पता लगावनु पर्शा बने अब्जर्प्शन कस्टिंग को income statement मा या manufacturing fix over rate राख दा production unit लए production unit लाई fix over rate को rate ले multiply गरे राखनो पर्शा जैले बने अब्जर्प्शन कस्टिंग को income statement बनने बितिके fix over rate को rate चे कती हो बने राख कोईशन मा यारनु पर्शा जो fix over rate को rate निकालना कलाई fix over rate डिवाइड बान नर्मल कैपसिटी नर्मल कैपसिटी 25,000 unit देको शूरुरू में देको चा कोईशन को अनि fixed over rate चे तला एरदाई जानुस त्याने री fixed work over rate बने रोवान लाक माती राखनुस fixed over rate को rate फो आये अनि आमरो opening stock 3000 unit आये अब सजीले इसा बाय यारनू एत्ती डिटा बाय पची अब सुरू में आमले खे गर्नो परश बन्दा है यानि sales 28,000 unit देको चा कोईशनले selling price per unit 30 देको चा 28,000 into 30 गर्नो sales आयो prime cost बनेर देको चाब prime cost बनेको चे यामरो direct material cost, direct labor cost सभी चाब prime cost ची दे prime cost दियो एके, prime cost अब आमले production unit आणचा राकनो परे यानूँस sales मत्रे sales unit आणचा अब production unit आणचा आमले expenses राकनो परशा अब सब्बाई production unit 27,000 unit चा कोईशनले production money 27,000 production unit into अब आमरो prime cost को rate दी एको चा 13 multiply गरे राकनूस अब प्राइब कोस्ट आई है यानि डियरेक material दियरेक labor cost आए आने की प्राइब कोस्ट बनेके तयो variable overhead 27,000 production unit into variable overhead को rate 5 अब आमरो फ्राइब को rate 5 अब आमरो fixed overhead को rate 4 पखरे कि Research Center को 10,000 अब आ हे हे आमरो प्राइब आमरो NPT नोट प्राइब या Ihnen को आणचा वाई अब ओपनिंग स्ट्रक जान फरे ओपनिंग स्ट्रक बनेको 3000 उनिट वक्खरे फाइन आउट गरे कामले 3000 उनिट यो 22 बनेको 13 प्लास 5, 18 प्लास 4, 22 यो 22 आयो अनि क्लोजिंग स्ट्रक कोईशन आफिले जिएकोच 2000, 2000 इंटु ये 22 आयो मानिस गरे फरे ओफनिट प्लास 5, 24 सब्सक्राइब कोईब कामले ये 22 बनेको 13 प्लास 5, 22 आयो आमरों ग्रस प्रप्रिट विपोर आडजस्मेंट 2, 24 आईब फेरी मस्ट इंपरेटन्ड यो वानदा अगड़े ऐ क्वेशनक्प्राइबर 5 मापनि गरे को थी है माईले यो question मानी गर्देशेवर तेन देर सुनु सभी वन्दा most important case है इनियो normal fix over rate आमरो यो fix over rate आमरो 1 lakh normal fix over rate में real मा 1 lakh पे गरनू परचा तरह या production अंचार राखदा हैरी ये रनुस production unit अंचार राखदा हैरी त्या 1 lakh 8000 पहिछा क्यो पन्नु का मतलब normal fix over rate वन्दा यहां बड़ी आई सक्यो 8000 बड़ी आए यहला यामी over absorption of fix over rate वन्चार ये दी production unit अंचार ये fix over rate राखदा production unit रो यो rate मल्टिप्लाई गर्दा हैरी ये fix over rate 1 lakh वन्दा कम बस्यो 1 lakh वन्दा यहां कम राखियो वन्दे त्याला under charge of fix over rate वन्चार नर्मल fix over rate वन्दा यहां इरी ची बड़ी fix over rate आयो production unit ले rate ले multiply गर्दा बड़ी fix over rate वन्दे त्याला over absorption of fix over rate वन्चार बड़ी आयो 1 lakh वो नर्मल तर यहां 1 lakh 8,000 आयो पन्दुक मतलब सी था यह over absorption of fix over rate हो अवे यहला add गर्णी के less गर्णी एक के ची नर्नुसे यहां कंचिप यह 1 lakh 8,000 आयो यह 6 lakh 8,000 वित्र यह 1 lakh 8,000 आयो त्यों निकाल दा हैरी आमरो 1 lakh 8,000 पनी एस वित्र चा वन्दुक मतलब सी था 6 lakh 8,000 गट्दा था 1 lakh 8,000 पनी गट्दुक तर रियल मा fix over rate 1 lakh मतलब सी था 1 lakh 8,000 उन्दा था 6 lakh 8,000 गट्दा था 1 lakh 8,000 गट्दा था 1 lakh 8,000 पनी माइनस 2 निकाल तर रियल मा fix over rate 1 lakh मतलब सी था बुझन बन्नु पर दाहरी यह 8,000 बड़ी गट्यों 8,000 गट्यों तो इवारा अब तो 8,000 ला तला ला लायरा जोड़ दे पछे ता कुरों मीलियो तो इवारा OVER absorption ला तला लायरा add गट्दुक करदा है रियो over absorption लाए add गर दिनेस under absorption लाए less गर दिनेस यो बन्दा question no.5 मा under absorption को केश चा पस ते आम ले गरे को अथा यूटुब मा वीडियो एरना सख्णूँ जा अब त्यस पाचे अब आम ले ये लाए add गर दे पाचे यो add गरनास आम रो gross profit अब variable selling overhead, variable selling, fixed selling, fixed manufacturing ओबर तिन ओटा पार यू तर fixed manufacturing ये आची आम हुदे ही न की किन है absorption costing को income statement हो absorption costing को income statement fixed overhead मा वाठीगे से कहा हूँचा. चो, variable selling, sales unit माँ depend हुँँचा, चो, 3 per unit question ले बनेगोचा, 3 per unit into sales unit 28,000 multiply गणुचा, यह fixed selling 50,000 चा, यह डिटा जोड एदा S बट यह कटाऊनुच, यह absorption costing को net income आई, अब S बट अब आमी variable costing को net income पता लगाऊँचा, यहां B नमर मा question ले तेपनी बनेचा, बी नमर मा question ले variable costing को income statement बनाऊ, तरा income, variable costing को net income find out गाळा, तरा income statement बनाई रहनों पड़दाई नावा बने कोचा, जस्ते reconcile profit under variable costing, don't waste your time in preparing variable costing income statement बने आचायनुच, अब reconcile गाणने कोचरी, बन्दाई, यह net income ला यहां राखनू पार्यो, अब absorption बाट बेरेबल मा जाना को लागी अमलेके गन परियो, ओपनिंग जोन नी, क्लोजिंग गाटोनी, अगा इडिको बीडियो मा बने आचा, अब बखर यह एरदा यूनोंच, फेरी बुजनु परिताप यहले, एब्जोशन को net income राखने, ओपनिंग skincareespère, फिक्सट ओबरेड को परशन कतिशा, और क्लोजिंग स्टाइग मा eight puisque परशन कचे, तेती मत्रे गटाउनी, ओपनिंग स्टाइग को यहोयो फिक्स्ट ओबरेड को डाट 4, येर यह einz मल्लिपलाइगानास, गटाउनास, अनि test पचे आवा closing struck मायनी, fixed overhead overcharge लेखनो पन्यो, मैंनी यह shortcut में लेखे दाचो, fixed overhead in opening struck मायनी, fixed overhead overcharge in opening struck 4, 3000 into 4 गरे राकनुस, fixed overhead overcharge in closing struck 2000, closing struck unit 2000, fixed overhead को rate 4 जयले पनी reconcile गर्दा, opening struck रा closing struck ला, fixed overhead को rate ले multiply गरने, closing struck गर्टोनस, opening struck जोनस पेरेबल को net income ची 1,2000 उन्च, अब एस्ते गरेरा अब आमी question number 4 मा जो, question number 4 मा आमी के गर्चों बन्दा हैरी त्याने री, variable costing को income statement बनाओ बने को छह, variable costing को income statement ले भनाओ धहरी question number 4 मा आमा, normal capacity two lakh unit per year देको छह, standard variable manufacturing overhead 20 per unit बने को छह, fixed manufacturing overhead 3 lakh छह, variable selling two पर unit छह, fixed selling र लाग चाह, unit sales price बनेर 25 थाह, यह ताइ भी शुर्ची पच्छी पच्छी सुर्भी में बेचाह, अन्तियो बन्द ताल sales unit बनेर 1 लाग 50,000 unit, production unit बनेर 1 लाग 80,000 unit, required मा A नमर्मा income statement अंदर variable costing, B नमर्मा reconcile profit अंदर absorption costing, वो, profit निकाल अंदर absorption costing को बनेर, अब आमे sales unit अंचर, same यह process, sales unit अंचर, sales unit इन्टु selling price राखने परे sales आयो, 36,000,000, direct material चाहिना, direct labor चाहिना, कोई सनमा variable, standard variable over rate चाह, manufacturing, सीधे ताही राखने, production unit अंचर राखनी, यह ची sales unit अंचर, यह production unit अंचर, चातिस लाक आये और केई पनी चाहिए न तेई बरक टोटल याई भाये ओपनिंग स्ट्रक चोर नो परिहवा यो केस मा अब सबे अन्दा मस्ट इम्पोर्टेंट केस सुन्नुस सेल्स यूनिटर प्रोडक्शन यूनिट मत्रे कोईशन मा गीबन छा बने सेल्स यूनिटर प्रोड़क्शन यूनिट मत्रे कोईशन मा गीबन छा बने अब प्रोड़क्शन गरेका चाओ 1,80,000 शेल्स गरेका चाओ 1,50,000 बनाये बिसकुट 1,000,000 बेचे 1,500,000 प्रोड़क्शन यूनिट सेल्स यूनिट मत्रे कोईशन मा ग्रेका बने देन production unit, then it means there is opening stack, यो ची तपे यहले बुझनु परेयो। अहिले को यो question मा, कियो यो equation मा जाहँ दाई ना, किने की production unit रे cells unit मतरी छा निदा, opening stack रे closing stack छाई ना, यो production unit रे cells unit मतरी उन्दा हैरी तपे यहले direct एर नो परे, compare गणु परेयो। प्रोड़क्शन यूनिट ठूल छा, closing stock होनी बद तिया, sales unit ठूल छा, production unit ठूल छा, sales unit बनदा, production unit ठूल छा भने, closing stock होनी भायो, तर sales unit ठूल छा भने, बनाएको बिस्कुट, मैंनो example कलाई एक लाख हसी, तर बनाए 2 लाखोटा बेची, सिधा बनने वन्यों पोसिबल छाई ना एक लाग पच्छा सा जारोट विश्कुट बना एर द्वी लाग बन्यों बेस नकलाई पोसिबल छा ता छाई ना तर त्या ओपनिंग स्टक बहाए बने ता पोसिबल छा निता सो प्रोडक्शन यूनिट बन्दा सेल्स यूनिट तेरे बहाए को केसमा आमी तिया ओपनिंग स्टक बहाए को बनेर बुच्छांँ तर अईले को क्वेश्ण ला क्वेश्ण नमर फोला एर नियो बने तिया नेरी प्रोडक्शन यूनिट चे 1,80,000 एर नुस या 30,000 इन्टो क्लोजिंग स्टक यो 30,000 इन्टो ट्वांटी शिक्स लाग क्यालकुलिए यो 0 लाए अट गनेस लाए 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 लेस गनेस गर्दा 30 लाग हाए 37 लाग 50,000 यू मैनेस कोण 7 लाग 50,000 आए अब यानि तीनो टे कुड़ा आयो fixed selling, variable selling भा fixed overhead yüh या कीना याची fixed overhead आये लाए ना त्याची कीना की यो absorption को income statement ओ यो absorption costing को income statement और fix overhead माथी अड़्जास्ट भाई से क्यो यो ची variable costing को income statement माथी fixed overhead अड़्जास्ट भाईको चाहिना चो इश्मक आमें यहां तला राखनो पाठ्चा, नर्मल फिक्स ओबरेट, यो बेरेबल कोस्टिंगो इनकम इस्तेट्मेंट बनाव दहारी, आमने कईली पनी फिक्स ओबरेटमु तु रहेट प annex पने चाहिभ theoretical कैसे को नर्मल फिक्स ओबरेट जे ओ, तिन लाग, फिक्स सेलिंग मने रो, वान लाग सा, यह क्याल्कुलेसिन रोने सेविन लाग, एस बट यह माइनस कोने 50,000 ला, वेरेबल कोस्टिंग को इंकम स्टेपिनेंट बनाओ दा, आमरो नेट इंकम बनेको 50,000 बनाओ, अफेर यहला रिकंसाल गरनोज, अब यहला रिकं अब कसरी, नेट इंकम अंडर वेरेबल कस्टिंग शूर में राखने, अब यह ताको रिकंसाल को ठ्याक के उल्टो, इंहा ओपनिंग जोड आथे, अब्जोर्शन बट वेरेबल मा जानदा, ओपनिंग जोड इंचा, क्लोजिंग गर्षा, फेरी महीले बनेरा थे, मस्ट इंपोडेंडो, एब्जोर्शन बट वेरेबल मा जानदा, हैरी, उपनिंग श्ट्रक माई फिक्स ओबरेट कती, चाज भएको छ, तेला हैमी क्ये गण परच, एड गर्नी, क्लोजिंग श्ट्रक क्ये गर्नी, लेस कर्नी, तारा पेरेबल वेरेबल वाट एब्जोर्शन मा लू कर मंघल ओपनिंग इश्ट्राक्त जंदे चाहीना 1.5 fix pronounce rate को रहता सब बंदा int 1.5 fix Finance को रहता सुसरी आयो बन्नो ला 1.5 fix Control rate को र्ची निया निली मले ले गर्दी डराचु यह और 1.5 fix illeg collect taxi Detroit わか Tips оф 經 Chuck Hmm normal capacity बनेको 2 लाक साय Trad Leist अब एसले एसले डिवाट को अनुस 1.5 ला 1.5 अब यह fix over rate को rate चाहिए यह reconcile गरनी वेला चाहिए ना थर income statement बनो नी वेला चाहिए रेकांचाल गरनी वेला अथा opening इस्टाक्र, closing इस्टाक्र, fixed over rate को rate ले multiply गरनी यह निस्टा यह पनी यह निस्टाक्र, fixed over rate को rate ले multiply गरेको, reconcile गरनी वेला मतर रेट चाहिए आमले rate ची fixed over rate 3 lakh चाहिए, normal fixed over rate यह निस्टाक्र, fixed manufacturing over rate 3 lakh, normal capacity question में यह निस्टाक्र, normal capacity बनेर सूरू में चाहिए, question को सूरू में normal capacity 2 lakh unit बनेर चाहिए, यसले यसले डिवेट गननू 1.5 है, 1.5 ल बाइ, S मा यह जोनू, 0-95,000 ला, absorption costing को net income मनी आयो, जांसमा लाक्स तब बुझन बाइ, in case बुझन बाइ, इन आवने, मला comment बनी गरने सकना उँच, YouTube मा प्याच सॉस्काइब गरनूँच, comment गरनूच, अथा कुने पेन प्रब्लम को सोलूसन चाहिए, मला comment मा बन्नूस, को वीडियो मा अबलोड गार्नी नीचु अजाला एती गरूं